राम राम जी, तो थारा सारा का स्वागत है हमारी एक और नई वीडियो में। तो आज की वीडियो में आप बात करेंगे Swaraj 855 FE का फुल रिव्यू देवांगे आपने इस वीडियो में। तो Swaraj 855 FE में हमें मिलता है पचपन एच पी का दमदार इंजन। अगर इस इंजन की बात करें सीसी में तो तीन हज़ार तीन सौ अठहत्तर सीसी तीन सिलेंडर के साथ ये हमें Swaraj 855 FE में मिलता है। इसकी P E T O H P की बात करें तो बयालीस पॉइंट नौ एच पी इसकी पी ई टी ओ की पावर है तथा रिवर्स पी टी ओ के साथ यह उपलब्ध है। Swaraj 855 के गियर बॉक्स में हमें दो प्रकार के गियर बॉक्स में उपलब्ध हैं, आठ फॉरवर्ड दो रिवर्स और बारह फॉरवर्ड तीन रिवर्स के साथ यह उपलब्ध है। इसमें हमें सेंटर गियर और साइड गियर दोनों के साथ ही हमें मिलता है। Swaraj 855 FE में हमें क्लच में सिंगल और ड्यूल दोनों क्लचों में यह उपलब्ध है। अगर बात करें इसकी लिफ्ट कैपेसिटी की, 2000 केजी की ट्रैक्टर की लिफ्ट कैपेसिटी है, 2000 केजी तक का वजन ट्रैक्टर आराम से उठा सकता है और ट्रैक्टर का कुल वेट है 2020 केजी। इसके फ्यूल टैंक की अगर बात करें तो हमें बासठ लीटर का फ्यूल टैंक कंपनी की तरफ से उपलब्ध होता है। इसके इंजन की आरपीएम 2000 आरपीएम इसकी मिलती है। अगर इसके बात करें ब्रेक की तो इसमें हमें ऑयल ब्रेक मिलते हैं। इसके स्टेयरिंग में हमें पावर स्टेयरिंग और मैकेनिकल स्टेयरिंग दोनों में उपलब्ध है। इसकी ट्रैक्टर की लंबाई की बात करें तो तीन हज़ार पाँच सौ पचहत्तर एम एम, चौड़ाई की बात करें तो एक हज़ार आठ सौ पैंतालीस एम एम, ग्राउंड लेवल से इसकी ऊंचाई है चार सौ एम एम। अगर इसके टायर साइज की बात करें तो सामने के टायर सात पचास सोलह सौ और छः सोलह के टायर साइज मिलते हैं। दोनों आगे वाले दो प्रकार के टायर साइज मिलते हैं। पीछे वाले टायर साइज की बात करें तो सोलह नौ अट्ठाईस और चौदह नौ अट्ठाईस दोनों में यह उपलब्ध है। आपकी मर्जी होती इसमें कौन सा टायर साइज लेना है और कौन सा नहीं लेना है। एलईडी लाइटों में भी यह अब उपलब्ध है। अगर वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो ने करियो लाइक, चैनल ने सब्सक्राइब। अगर कोई गलती हुई हो तो कमेंट में ज़रूर बताइयो।